जय माता की। विष्णु भगवान आप सभी भक्तों की मनोकामनाओं को पूरा करें। मैं Pandit nitin shastri आज आपको पुत्रदा एकादशी की तिथि और मुहूर्त और पुत्रदा एकादशी की कथा का श्रवण करवाऊंगा। प्रिय दर्शकों, पुत्रदा एकादशी 6 जनवरी 2020 को सुबह तीन बजकर के छः मिनट से प्रारंभ होगी और 7 जनवरी 2020 को सुबह चार बजकर के दो मिनट तक पुत्रदा एकादशी रहेगी। आपका व्रत पारना का जो समय रहेगा 7 जनवरी 2020 को दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से दोपहर तीन बजकर के पचपन मिनट तक व्रत पारना कर सकते हैं। प्रिय भक्तों, पुत्रदा एकादशी का क्या महत्व है? सभी एकादशियों में पुत्रदा एकादशी का विशेष स्थान है। मान्यता है कि इस व्रत के प्रभाव से योग्य संतान की प्राप्ति होती है। इस दिन सृष्टि के पालनहार श्री हरि विष्णु की आराधना की जाती है। कहते हैं कि जो भी भक्त पुत्रदा एकादशी का व्रत पूरे तन, मन और जतन से करते हैं, उन्हें संतान रूपी रत्न मिलता है। ऐसा भी कहा जाता है कि जो कोई भी पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा पढ़ता है, सुनता है या सुनाता है, उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। प्रिय भक्तों, अब मैं आपको पुत्रदा एकादशी की कथा का श्रवण करवाता हूँ। प्रिय भक्तों, पुत्रदा एकादशी पौराणिक कथा के अनुसार भद्रावती नामक नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके कोई पुत्र नहीं था। उसकी स्त्री का नाम शैव्या था। वह निपुत्री होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी, क्योंकि उसके पास कोई संतान नहीं थी। राजा के पितर भी रो रो कर पिंड लिया करते थे और सोचा करते थे कि इसके बाद हमको कौन पिंड देगा। राजा को भाई, बंधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य और मंत्री, इन सब में से किसी से भी संतोष नहीं होता था। वह सदैव यही विचार करता था कि मेरे मरने के बाद मुझको कौन पिंडदान करेगा। बिना संतान के पितरों और देवताओं का ऋण मैं कैसे चुका सकूंगा। जिस घर में संतान ना हो उस घर में सदैव अंधकार विद्यमान रहता है। इसलिए संतान उत्पत्ति के लिए मनुष्य को सदैव प्रयत्नशील रहना चाहिए। जिस मनुष्य ने संतान का मुख देखा होता है वह धन्य होता है। उसको इस लोक में यश और परलोक में शांति मिलती है, अर्थात उनके दोनों लोक सुधर जाते हैं, स्वर्ग की प्राप्ति होती है। पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में संतान आदि की प्राप्ति होती है।
इसी प्रकार राजा दिन रात चिंता में लगा रहता था। एक समय ऐसा आया जब राजा ने अपने शरीर को ही त्याग देने का निश्चय किया, परंतु आत्मघात को महान पाप समझकर उसने ऐसा विचार छोड़ दिया। एक दिन राजा ऐसा ही विचार करता हुआ अपने घोड़े पर सवार होकर वन के लिए चलता है। पक्षियों तथा वृक्षों को देखने लगता है। उसने देखा कि वन में शेर, सुअर, सिंह, बंदर आदि सब भ्रमण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चों और हथनियों के बीच घूम रहा है। इस वन में कहीं तो गीदड़ अपने कर्कश स्वर में बोल रहे हैं, कहीं उल्लू बोल रहे हैं। वन के दृश्यों को देखकर राजा सोच विचार में लग गया। इसी प्रकार आधा दिन बीत गया। वह सोचने लगा कि मैंने कई यज्ञ किए, ब्राह्मणों को स्वादिष्ट भोजन करवाया, फिर भी मुझसे ऐसा क्या पाप हुआ जिससे मुझको इतना बड़ा दुख प्राप्त हुआ है। राजा प्यास के मारे दुखी हो गया और पानी की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। थोड़ी दूर पर राजा ने एक सरोवर देखा। उस सरोवर में बहुत ही सुंदर हंस और सारस आदि विहार कर रहे थे। उस सरोवर के चारों तरफ मुनियों ने आश्रम बने हुए थे। उसी समय राजा के पास एक अंग फड़कने लगा। राजा शुभ शकुन समझकर घोड़े से उतरकर मुनियों को प्रणाम करके बैठ गया। राजा को देखकर मुनियों ने कहा, हे राजन, हम बहुत प्रसन्न हैं, तुम्हारी कोई अगर इच्छा है तो वह बोलो। राजा ने पूछा, महाराज आप हैं कौन और आपका यहाँ किस लिए आना हुआ है? कृपा करके आप यह बताइए। मुनि कहने लगे, हे राजा, आज संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी है। हम लोग विश्व देव हैं और इस सरोवर में स्नान करने हेतु यहाँ आए हैं। यह सुनकर राजा कहने लगा, हे देव, मेरे कोई भी संतान नहीं है। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो एक पुत्र या संतान का वर दीजिए। मुनि बोले, हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, आप अवश्य ही इस व्रत को करें। भगवान की कृपा से आपके घर में संतान होगी। मुनि के वचनों को सुनकर राजा ने उसी दिन ekadashi का व्रत किया और द्वादशी को उसका पारण किया। इसके पश्चात मुनियों को प्रणाम करके महल में वापस आ गया। कुछ समय बीतने के बाद रानी ने गर्भ धारण किया और नौ महीने के पश्चात उनके एक पुत्र हुआ। वह राजकुमार अत्यंत शूरवीर, यशस्वी और प्रजापालक हुआ। इस प्रकार जो मनुष्य संतानहीन मनुष्य अगर पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं तो उन्हें भी संतान की प्राप्ति होती है और उनके एक योग्य संतान की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि संतान प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत करना चाहिए और जो मनुष्य इस महात्म्य को पढ़ता है या सुनाता है उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। बोलिए विष्णु भगवान की जय।
भक्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने मित्रों के साथ शेयर करना। इसी प्रकार की जानकारी हम अपने चैनल पर लेकर आते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का निशान दबा दीजिए। जय माता की।